आप सभी का स्वागत है, आज की इस कहानी का नाम है इमानदार चोर, एक बहुत बड़े गाउ में मुंशी नाम का एक चोर रहता था, वो एक शातिर और बहुत ही इमानदार चोर था, गाउ के सभी लोग जानते थे कि मुंशी एक चोर है लेकिन कभी भी उसे रंगे हाथों नहीं पकड़ पाए। मुन्शी आज भी बेखॉफ होकर गाउं में घूमता है और हर एक घर की खबर रखता है। लोग उसे देख कर सोचते हैं कि कभी मौका मिलेगा तो इसे जरूर पकड़ेंगे। मुन्शी की पत्नी कहती है, अच्छा कहाँ चोड़ी करने जाओगे। मुन्शी कहता है, शर्मा जी के यहाँ, आज उनके घर शादी है ना, आज बहुत सारा सोना और आभूशन वहां मेरा इंतजार कर रहे होंगे। मैं जाओंगा और सोनाचान्दी लेकर वापस आऊँगा मुन्शी की पत्नी उदास होते हुए कहती है क्या फाइदा इस सोने चान्दी का पिछली बार जो तुमने सोने का हार चुराया था वो मैं पहन भी नहीं पाई नजाने कितने सोने चान्दी के आभूशन मैं केवल देखकर उन्हें वापस संदूप में ही रख देती हूँ क्योंकि अगर किसी ने यह आभूशन पहने हुए देख लिया तो आफ़त हो जाएगी मुन्शी कहता है अरे नहीं नहीं बहुत जल्दी तुम इन सभी गहनों को खुल्याम पहन पाऊगी क्योंकि इस चोरी के बाद हम इस गाव को छोड़कर दूसरे गाव में चले जाएंगे और वैसे भी किसी चोर को ज्यादा देर तक किसी भी जगह पर नहीं थहरना चाहिए ये बात मेरे गुरू ने मुझसे कही थी मुन्शी कहता है चलो अब मैं गुरू का नाम लेकर चलता हूँ और अच्छे से चोरी करता हूँ ये चोर देवता ये चोरी अच्छे से करवाना और मुझे आशिरवाद देना की मैं धेर सारा सोनक चांदी लेकर आ सकूँ मुन्शी को जाता हुआ देख उसकी पत्नी कहती है अच्छा सुनो संभल कर जाना और चोरी करते हुए पकड़े मत जाना धोड़ी देर चुपते चुपाते मुन्शी शर्मा जी के घर पहुँचता है वो अपने तेज दिमाग से घर में बिना आवाज किये प्रवेश करता है उसने देखा कि शर्मा और उसकी पत्नी दोनों सो रहे हैं लेकिन मुन्शी को शर्मा जी की एक आदक नहीं पता थी कि शर्मा जी रात में कई बार नींद में चलते हैं और गाना गाते हैं। मुन्शी अपनी चोरी का काम शुरू कर देता है, जैसे ही वह बरतनों को समेटने की कोशिश करता है। शर्मा जी नींद में चलते हुए और गाना गुंगुनाते हुए मुन्शी की तरफ आते हैं, कौन हो तुम? मैंने तुम्हें देख लिया, ये सब सुनकर मुन्शी को लगा कि शर्मा जी को पता चल चुका है. या फिर किसी ने उन्हें ये खबर दे दी है कि मुन्शी आज उनी के घर चोरी करने वाला है. मुन्शी ये सब सुनकर अपना काम बंद कर देता है और बिना आवाज की चुक जाता है. फिर शर्मा जी की पतनी उन्हें आवाज लगाती है, अजी कहां चले गए? इतने में शर्मा जी की नींद खुल जाती है और वह वापस बिस्तर पर आकर लेट जाते हैं. मुन्शी को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि शर्मा जी सोए है या फिर जाग रहे हैं. वह कुछ देर इंतजार करता है. इतने में घराटों की आवाज कमरे में गूंजने लगती है. मुन्शी को लगता है कि अब ये दोनों सो चुके हैं. वह विस्तर के नीचे से उठता है और देखने लगता है. दोनों को सोता हुआ पाकर वह अपना काम शुरू करता है. वह कमरे में रखे संदूग के पास जाता है और उसे खोलता है. इतने में फिर से शर्मा जी नींद में उठते हैं और गाना गाते हैं. देख लिया, देख लिया. मैंने तुम्हें संदूग खोलते हुए देख लिया. ये सुनकर मुन्शी के तो होशी उड़ जाते हैं. उसे लगता है कि इस बार शर्मा जी ने उसे पकड़ ही लिया. लेकिन शर्मा जी तो नींद में चल रहे थे. थोड़ी दूर चलने के बाद उनकी पत्नी वापस उन्हें आवाज लगाती है. कहा चले गए? वापस से शर्मा जी की नींद खुलती है और वह वापस से बिस्तर पर आकर लेट जाते हैं. मुन्शी कहता है, ये शर्मा जी भी ना. मुझे ठीक से चोरी भी नहीं करने देंगे. यह मेरी आखिरी चोरी है. अगर मैंने इस चोरी को सही से नहीं किया तो मेरे चोर देवता मुझसे रूट जाएंगे. और अगर मैं चोरी करके घर वापस नहीं गया तो मेरी बीवी मुझे चपल से मारेगी. नहीं, नहीं, मुझे ये चोरी करनी ही होगी. वो संदूप को उलट-पुलट कर ही रहा था कि अचानक उसकी नजर सोने की थाली और कटोरी पर पड़ती है. वो संदूप को छोड़ कर उनकी तरफ बढ़ता है. तभी शर्माजी नींद में चलते हुए गुनबुनाते हैं. पकड़ लिया, पकड़, लिया, और अब तुम्हे सजा मिलेगी. ये सुनकर मुंशी के माथे से पसीना बहना शुरू हो जाता है. उसे लगता है कि वो चोरी करते हुए पकड़ा गया. वो पास ही रखे एक लाल रंग की धोती को लपेट लेता है. धोती को वो इस तरह लपेटता है, मानो वो को इस्त्री हो. इस बार शर्मा जी की पत्नी शर्मा जी की हरकतों से परेशान हो चुकी थी. वो खड़ी होती है और शर्मा जी को लाने के लिए कमरे से बाहर आती है. वो देखती है कि शर्मा जी नींग में उस्त्री के पीछे पीछे चल रहे है ये देखकर शर्मा जी की पत्नी कहती है हाई रे तो यह है सोतन रात में नींग में चलने का तो बहाना है गाने गुनबुना का रयाशी करते हो इसके साथ ये शब्द सुनकर शर्मा जी नीन से उच जाते हैं और देखते हैं कि उनके सामने एक लाल साड़ी पहने स्त्री ख़़ी है शर्मा जी की पत्नी दंदा लेकर उस स्त्री और शर्मा जी के पीछे भागती है तब ही मुन्शी की लाल साढ़ी उतर जाती है और वो अपने वास्तविक रूप में आ जाता है इसे देखकर शर्मा और शर्मा जी की पत्नी दोनों पूछते हैं तुम कौन हो और यहां क्यों आये हो यह सवाल सुनकर मुन्शी अपने तेज दिमाग को भुमाता है और कहता है मैं तो वर्मा जी के घर जा रहा था पता नहीं शर्मा जी के घर कैसे आ गया ये सुनकर शर्मा जी को गुसा आया और उसने मुन्शी की गर्दन को पकड़ा और कहा सही सही बता क्यों आया है यहाँ मुन्शी ने एक ही बार में सब कुछ उगल दिया उसने कहा मैं चोर हूँ और आज मैं आपके घर चोरी करने आया था लेकिन कुछ चुरा तो नहीं पाया क्योंकि पूरी रात तुमने परेशान कर दिया ये सुनकर मुन्शी गुसा होते हुए बोलते हैं अच्छा चोर हो रुको मैं पूरे गाउव वालों को अभी यही इकठा कर लेता हूँ और फिर देखना तुम्हारा क्या हाल होने वाला है ये सुनकर मुन्शी हाथ जोलते हुए शर्मा जी की पत्नी से कहता है भाभी जी आप ही समझाए ना इनको कुछ चुराया तो नहीं और अब तो मैं आपके सामने भी हूँ मुझसे गलती हुई है और अब मैं इस गाउव में कभी चोरी नहीं करूंगा मुन्शी की भोली सूरत देखकर शर्मा जी की पत्नी कहती है आजी सुनो यहादमी सच कह रहा है चोर है तो क्या हुआ उसने कुछ चुराया तो नहीं रहने दो छोर दो इसे सुन चोर तूने इतनी मेहनत की है लेकिन फिर भी कुछ नहीं चुरा पाया एक काम कर तू यह लाल साड़ी ही ले जा शर्मा जी की पत्नी ने उसे सुझाव देते हुए कहा मुन्शी बिना कुछ बोले साड़ी लेकर चला जाता है उसके बाद शर्मा और शर्मा जी की पत्नी दोनों सुने के लिए चले जाते हैं इस कहानी से आपने क्या सीखा नीचे कॉमेंट में हमें जरूर बताएं